हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं आप सबका स्वागत करता हूं आ, अपने नए यूट्यूब चैनल अग्रिम पर। मैं Sunil Abhivyakti. आज यूनिट वन भारतीय संस्कृति में प्राचीन काल से आधुनिक काल तक के कला के रूप, साहित्य और वास्तुकला के मुख्य पहलू के साथ। और आज इस यूनिट में जो हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, आज हम लोग तीसरे अपने सेगमेंट में आएंगे, यानी आज प्राचीन भारत के इतिहास के जो स्रोत हैं, जो इतिहास लेखन, उसका अंतिम पार्ट आज हम लोग करेंगे। और फिर इस कल से हम लोग यानी अपना इतिहास में यानी पाषाण काल और फिर इसके बाद धीरे धीरे ऐसे एक एक यूनिट पर काम करते हुए आगे की तरफ बढ़ेंगे। तो आज यूनिट वन gs paper 1 मुख्य परीक्षा का प्राचीन भारत के इतिहास के जो स्रोत होते हैं मुख्य परीक्षा में, वो हम आज कंप्लीट करने जा रहे हैं। मुख्य परीक्षा यानी आज लेक्चर थ्री है, इसके पहले दो लेक्चर हो चुके हैं, आप लोग उस पर ध्यान अपना बनाए रखें। यूनिट है आपके सामने, और उसके पहले Unacademy Subscription प्लेटफॉर्म, जो भी बच्चे अपनी प्रिपरेशन बहुत बेहतर ढंग से करना चाहते हैं UPSC के तरीके से, तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। दो प्रकार का ऑप्शन, एक हमारा प्लस Subscription, एक आइकॉनिक Subscription है। प्लस Subscription यानी चौबीस महीने के लिए अगर आप आते हैं, फीस है आपकी बहत्तर हज़ार, बट SKLIVE कोड यूज़ करेंगे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा और फीस हो जाएगी चौंसठ हज़ार आठ सौ। और दूसरा बारह महीने फीस है उनचास हज़ार पाँच सौ, लेकिन अगर आप SKLIVE कोड यूज़ करते हैं तो फीस हो जाएगी चौवालीस हज़ार पाँच सौ पचास। ऐसे ही आइकॉनिक Subscription, डिफरेंस इसमें इतना, इसमें आपको पर्सनल मेंटरशिप मिलती है Unacademy की तरफ से। चौबीस महीने की फीस eighty nine thousand one hundred है और बारह महीने की सत्तावन हज़ार छः सौ। ठीक है, तो आप अब इसके अलावा अब उन बच्चों के लिए खुशखबरी जो केवल ऑप्शनल पढ़ना चाहते हैं हमारे प्लेटफॉर्म पे, तो आप upsc cse ऑप्शनल कैटेगरी अलग हो चुकी है, upsc cse GS कैटेगरी अलग हो चुकी है। तो जो बच्चे केवल ऑप्शनल पढ़ना चाहते हैं वो हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। फीस देख सकते हैं कितनी कम है, एक महीने पाँच हज़ार, छः महीने के लिए आते हैं तो साढ़े बाईस हज़ार, बारह महीने के लिए आते हैं साढ़े सत्ताईस, इसी प्रकार से फीस। ठीक है, हालांकि जो इकतीस अक्टूबर तक आएंगे तो उनको ऑप्शनल और जीएस एक ही कोर्स में मिल जाएगा, और इकतीस अक्टूबर के बाद जो आएंगे उनको ऑप्शनल अलग से लेना पड़ेगा और upsc cse अलग से लेना पड़ेगा जीएस। और अगर आप मेरे कोर्स से आते हैं क्या मिलेगा, तो देखिए पूरा मुख्य परीक्षा जिसमें एथिक्स, एसे और ऑप्शनल, यानी कि आपका एक हज़ार नंबर पर पूरा फोकस रहेगा। और इसके अलावा आप मुझे द हिंदू में सुबह फॉलो करते हैं तो साढ़े सात सौ नंबर के लिए ठीक ठीक वहाँ से कंटेंट मिल जाता है। यानी मुख्य परीक्षा ये प्लस हिंदू आप यूट्यूब पे फॉलो करते हैं और प्रीलिम्स फोकस्ड बैच, चूंकि प्रीलिम्स ही नहीं रुक रहा है तो मैं वर्ष भर प्रीलिम्स का बैच स्टार्ट किया हूँ।
तो लगातार अब आपके पास जो लोग 27 जून को करना चाहते हैं तो वो आपके कनेक्ट हो सकते हैं, ज़बरदस्त क्लासेस आपको मिलेंगे। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। ये जी एस वन यूनिट का इंट्रोडक्शन जो सेकंड पार्ट तक हो चुका, हम कैसे कैसे पढ़ेंगे। तो अभी हम प्राचीन भारत के इतिहास के स्रोत पढ़ रहे हैं। कल से हम स्टोन एज यानी यहाँ पर आएंगे पाषाण युग पर, ठीक है, और ऐसे ही पूरा कंप्लीट करेंगे। मॉडल क्या है पढ़ने का, तो मॉडल जो मतलब इंपॉर्टेंट बच्चों ये नहीं होता कि आप क्या पढ़ रहे हैं, इंपॉर्टेंट ये नहीं होता कि आप क्या पढ़ रहे हैं, इंपॉर्टेंट ये होता है कि ये जो आप पढ़ रहे हैं, जैसे आप स्टोन एज पढ़ेंगे, इंडस वैली कल्चर पढ़ेंगे, वैदिक सभ्यता पढ़ेंगे, सिक्स बीसी कल्चर पढ़ेंगे, मौर्यन कल्चर, गुप्ता, ये सब आप लोगों को बता चुका हूँ। तो इसमें जो भी आप पढ़ेंगे हम किस हिसाब से पढ़ें, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो होता है। तो भारत के इतिहास की पुनर्रचना में चीनी और अरबी यात्रियों के वृत्तांतों के महत्व, इस प्रकार का प्रश्न आता है, यानी इतिहास की पुनर्रचना में। जैसे अभी हम लोगों ने साहित्यिक स्रोत कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है, आज विदेशी यात्री और उसके बाद फिर हम जो है इसके पश्चात हम पढ़ेंगे पुरातात्विक स्रोत। तो इस प्रकार के प्रश्न UPSC पूछ रहा है। देखिए 2018 में जीएस में आया ये प्रश्न। तो ऐसे में इसी तथ्य को ध्यान में रखते हुए हम लोग बेहतर ढंग से ये पहला चैप्टर कर रहे हैं, प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत, जो कि एक्चुअल में यूनिट में उल्लेख नहीं है, लेकिन फिर भी lecture 1 हमने किया, lecture 2 किया, क्योंकि लगातार प्रश्न पूछ रहा। आज हम फाइनल lecture करने जा रहे हैं, lecture 3। तो जिन बच्चों ने डायरेक्ट यहां देखा हो, प्लीज lecture 1 lecture 2 आप जरूर चेक कर लीजिएगा। प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत, साहित्यिक, पुरातात्विक, साहित्यिक में धार्मिक साहित्य, धर्मनिरपेक्ष, ये आप कर चुके हैं, याद रखिएगा। और आज हम लोग इसी साहित्यिक में विदेशी जो इतिहासकार रहे उनका और पुरातात्विक स्रोत पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले बच्चों, यानी यहाँ पर याद रखिएगा, ये एक तरफ लेखक हैं, एक तरफ उन्होंने क्या लिखा है और इसके बाद क्या उनका महत्व है, ये यहाँ पर मैं आपको एनालिसिस करता चलूंगा। यानी लेखक हैं, उन्होंने क्या लिखा है, ठीक है ना, यानी उनका क्या लिखा है और इससे हमें क्या पता लगता है, किस प्रकार से हमारे यहाँ इतिहास का पुनर्निर्माण इससे संभव हो पाता है। तो Periplus of the Erythraean Sea, ये एक अज्ञात नामा लेखक है, इनके लेखक का नाम पता नहीं है, बट यह जब आए तो ये अपने समय के भारत के बंदरगाहों और व्यापारिक वस्तुओं के बारे में विस्तृत विवरण देते हैं। यह पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। तो इनके जो लेखक हैं उन्होंने क्या बताया है, जैसे उन्होंने ये बताया है कि जैसे हमें ये पता चलता है कि जो सबसे महत्वपूर्ण है वो पहला पॉइंट ये है कि फार, जो फारस की खाड़ी है, यानी सारे बंदरगाहों के बारे में तो हमें जानकारी मिलती है, बट जब ये बताते हैं, यानी अब इसका इंपॉर्टेंस क्या हम कि बंदरगाह से भारत में व्यापार की श्रेष्ठता का पता लगता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि वो बताते हैं कि जो भृगुकच्छ है, भृगुकच्छ मतलब भृगुकच्छ यानी जो भड़ौच है, क्या है, ब्रैकेट में हम लिख देते हैं भड़ौच, आज इसको कहते हैं, ठीक है, भृगुकच्छ। यहां से वो बताते हैं कि फारस की खाड़ी व्यापार होता था, फारस की खाड़ी, तो यानी हम फारस के साथ उस समय व्यापार करते थे, इसका स्रोत हमें Periplus of the Erythraean Sea जो है होता है, यानी यही उसका स्रोत होता है। तो ये कहते हैं कि भृगुकच्छ, ठीक है ना, भृगुकच्छ और फारस की खाड़ी, फारस की खाड़ी के मध्य दासों का निर्यात होता था, तो ये कहते हैं। अब देखिए यहां पर आप कहेंगे इतिहास का पुनर्निर्माण, ये कह रहे हैं कि फारस की खाड़ी से भृगुकच्छ में दासों का निर्यात होता था। और मेगस्थनीज जब ये आप पढ़ेंगे, अभी हम यूनानी लेखक पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, श्रेणी हमारी यूनानी चल रही, फिर चीनी चलेगी। मेगस्थनीज क्या कहते हैं? मेगस्थनीज कहेंगे कि भारत में दास थे ही नहीं, यानी दास प्रथा थी ही नहीं। तो ये इस प्रकार के साक्ष्यों से, यानी अब इतिहास का पुनर्निर्माण कैसे होगा, तो मेगस्थनीज जो कि बाद में आते हैं, अगर वो कहते हैं भारत में दास प्रथा नहीं थी, तो हम खंडन कर सकते हैं कि मेगस्थनीज संभवतः भृग Periplus of the Erythraean Sea से परिचित नहीं थे, जिसके इतिहासकार ने सबसे पहले ही बता दिया था कि दास प्रथा थी। तो ये जो कंपैरेटिवनेस है, इतिहास का पुनर्निर्माण, इसका मतलब होता है कि विभिन्न स्रोत जब हमारे सामने आते हैं तो हम कंपेयर करते हैं, जैसे विदेशी यात्रियों के वृत्तांत, फिर भारत का जो धार्मिक साहित्य, धर्मनिरपेक्ष साहित्य आपने पढ़ा, और फिर जो पुरातात्विक साहित्य पढ़ने जा रहे हैं, तो इन तीनों को हम क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं। जब इन तीनों को कंपेयर करते हैं तो एक बेहतर इतिहास का पुनर्निर्माण हमारे समक्ष आता है। यही पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट। इससे अधिक बच्चों बताने को तो बहुत कुछ बताया जा सकता है, सभी बंदरगाहों का नाम बताया जा सकता है, फिर यह भी बताया जा सकता है कि पांड्य राज्य के बारे में इसने क्या कहा, मोती उद्योग कहाँ था, इतना डिटेल आपको अच्छे से पता है। प्रश्न आया था डेढ़ सौ शब्द में, और पेरिप्लस पे आएगा नहीं आएगा तो प्रश्न यूनानी लेखक, यानी भारतीय इतिहास लेखन में यूनानी लेखकों की भूमिका। क्वेश्चन क्या आएगा, मैंने पहले लेक्चर में सब लिखवा दिया। भारतीय इतिहास के पुनर्निर्माण में क्वेश्चन लिख देता हूं, भारतीय इतिहास के पुनर्निर्माण में, भारतीय इतिहास के पुनर्निर्माण में यूनानी लेखकों की भूमिका क्या है? यूनानी लेखकों की भूमिका, तो आप यहां से देख सकते हैं, आप इसे कर देंगे। अब फिर इसके बाद अगला कौन सा आता है आपके सामने, आप देख सकते हैं कौन आ रहा है, यानी टेशियस आ रहा है। कौन आ रहा है? टेशियस आ रहा है। यह ईरान का राजवैद्य था। भारत के संबंध में मतलब इसने काफी ज्यादा आश्चर्यजनक कहानियां बनाई, तो इसके इतिहास का बहुत ज्यादा महत्व नहीं है। तो केवल आप एग्जाम में इसको केवल नाम लिख करके निकल जाएंगे, ये सब कुछ भी नहीं लिखेंगे कि ये था कि नहीं था। लेकिन अब हमें तो बताना पड़ेगा, जिससे आपको ये लगे कि पूरा है, नहीं तो पता लगेगा कि आपको ये लग जाए कि अधूरा है। हम हमेशा एग्जाम को दिमाग में रख करके अध्ययन करेंगे बच्चों। जो मुझे फॉलो कर रहे हैं बच्चे वो तो हंड्रेड परसेंट एवरी टाइम दिमाग में एग्जाम रहना चाहिए, ठीक है, तब आप बहुत कुछ आगे की तरफ निकल पाएंगे। सचिन तेंदुलकर वगैरह क्या कहते हैं, आप उनका इंटरव्यू पुराने सुनिए, वो स्पष्ट कहते हैं कि हमने क्रिकेट को जिया है। क्रिकेट को जीने का मतलब है कि हर टाइम हमने वही सोचा। तो आप भी UPSC को जिए, जिए का मतलब होता है कि क्या लेना है क्या छोड़ना है, आपको स्टार्टिंग से हर चीज़ पता होनी चाहिए। अब यूनानी लेखकों में अगले हैं कौन? प्लिनी। प्लिनी का, ठीक है ना, क्या समय है, तो ये फर्स्ट। अब ये देखिए टाइम मिलना फर्स्ट शताब्दी में। इनकी पुस्तक थी नेचुरल हिस्ट्री, ठीक है ना, किस भाषा में थी? लैटिन भाषा में। अब इसमें उन्होंने नेचुरल हिस्ट्री जैसे नाम से ही पता है प्राकृतिक इतिहास, तो प्राकृतिक यानी प्रकृति, भारत में क्या-क्या पाया जाता था, ठीक है ना, उसके बारे में लिखा, ठीक है, सब कुछ। बट याद रखें जो सबसे इंपॉर्टेंट है, तो ये भारत और रोम के व्यापार के बारे में बताता है, भारत और रोम का व्यापार। तो अब देखिए हमको भारत और रोम के व्यापार के बारे में कहां से पता चलता है? प्लिनी की नेचुरल हिस्टोरिका से। तो ये हमारे पास एक फैक्ट आता है प्लिनी की नेचुरल हिस्ट्री से। प्लिनी क्या कहता है कि भारत से विलासिता की वस्तुएं रोम मंगवाता है और एक बहुत बड़ी सोने की मात्रा हिंदुस्तान वो भेजता है, ठीक है ना। उसने कहा कि भारत और उसकी नदियां क्या हैं, रत्न धारक हैं। तो उसने यह लिखा, तो भारत और रोम के मध्य हमें संबंधों का पता लगा। टालमी, अब कौन होता है? टालमी। इसने दूसरी शताब्दी में भारत का भूगोल ज्योग्राफी नामक पुस्तक लिखी, ठीक है ना, और स्वाभाविक है भारत के भूगोल का इसने वर्णन किया, हालांकि उसके वर्णन में काफी त्रुटियां हैं। तो आप देख सकते हैं, इनका भी केवल हम नाम लिख के आगे बढ़ जाएंगे इतिहास के पुनर्निर्माण में। हाँ, सबसे इंपॉर्टेंस कि ये जब आए थे तो तिथि लेखन में बड़ी महत्ता, यानी कि अब इन लोगों की जो तिथियां हैं तो यूनानी इतिहास कार्य जो थे इनकी तिथियों के माध्यम से भारतीय इतिहास के तिथि निर्धारण में सहायता मिली, ये इसकी इंपॉर्टेंस है। अब जो सबसे इसके बाद स्ट्रेबो थे, इसके बाद स्ट्रेबो थे, कौन थे? स्ट्रेबो, ठीक है ना। और इसके बाद मेगस्थनीज, सबसे इंपॉर्टेंट मेगस्थनीज। तो मेगस्थनीज की फाइल यहाँ से शायद डिलीट हो गई डाउनलोड करने में, लेकिन मैं आपको अच्छे से करा दूंगा। स्ट्रेबो, तो स्ट्रेबो क्या था? यूनानी लेखक, ये भी दूसरी शताब्दी में आया था, यानी कि टालमी का ही समकालीन था। इसने एक बड़ा अच्छा फैक्ट दिया है, मौर्यों के काल में नावों का निर्माण होता था और उस वह नावों का जो निर्माण था उस पर राज्य का एकाधिकार था। इसका मतलब है कि व्यापार वाणिज्य समृद्ध था, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है और वो उस समय की जो व्यापार संस्कृति थी उसके बारे में भी वर्णन करता है और क्या कहता है कि अगर व्यापारियों को या हस्तशिल्पी को कोई नुकसान पहुंचाता था तो उसे कठोर दंड मिलता था। तो ये एक दो पॉइंट आपको यहां से ध्यान में रखना। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो सबसे इंपॉर्टेंट कौन है आपको पता है, मेगस्थनीज। तो इनके बारे में थोड़ा सा हम लोग विस्तार से कर लेते हैं। मैं आपको ऐसे ही समझा देता हूं, आप सबको पता है कहाँ आए थे, कहाँ आए थे और किसके दूत बन के आए थे। तो पहली चीज, मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे और यूनानी सम्राट सेल्यूकस के राजदूत के रूप में आए थे। और कब आए थे? 304 से 299 ईसा पूर्व में। तो थोड़ा इनके बारे में, क्योंकि UPSC क्या पता, कुछ पता नहीं है, ठीक है ना, के रूप में आए थे। क्या प्रश्न पूछ लेता, कोई आइडिया नहीं। तो इन्होंने एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है इंडिका, आप सबको पता है, तो इसके बारे में भी बहुत ज्यादा उनके क्या पुस्तक का नाम है, इंडिका, ठीक है। अब ये जो इंडिका है यह अपना अपने मूल स्वरूप में, यानी जैसी लिखी गई थी वैसी आज प्राप्त नहीं, यानी इसको आज यह उपलब्ध नहीं है। लेकिन जो बाद के लेखक थे, जैसे मेगस्थनीज के बाद के एरियन, स्ट्रेबो, प्लिनी, ठीक है ना, इन लोगों ने इंडिका के कुछ अंशों का उल्लेख किया है। तो ये सिंपल है। अब ये क्या लिखते हैं, तो इनका सबसे जो बेहतर है वो था समाज के बारे में लिखते हैं, नगर प्रशासन के बारे में लिखते हैं, समाज के बारे में लिखते हैं, नगर प्रशासन के बारे में लिखते हैं, धर्म के बारे में लिखते हैं, ठीक है ना, भारतीय व्यापार वाणिज्य के बारे में लिखते हैं, ठीक है। ये इनका जो इनके इनके द्वारा जो हमें भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है वो इतने सोर्स रहते हैं।
तो अगर आप देखेंगे तो ये समाज के बारे में क्या लिख रहे हैं, तो साफ कहते हैं भारतीय समाज में कुल सात वर्ग थे। कितने वर्ग थे? सेवन। बट ये कहते हैं कि दास प्रथा थी ही नहीं, और ये कहते हैं कि सती प्रथा थी। तो यानी सती प्रथा का साक्ष्य इनके अनुसार ये सती प्रथा के बारे में बातचीत करते हैं। जबकि आप देखिए यानी मौर्य काल में मेगस्थनीज सती प्रथा की बात करता है साहित्यिक रूप से, जिसकी पुरातात्विक पुष्टि होती है गुप्त काल में भानुगुप्त के एरण अभिलेख में। कहां होती है? भानुगुप्त के एरण अभिलेख में 510 ईस्वी के आसपास। तो यहां का साहित्य और वहां का मौर्य काल का साहित्य या विदेशी यात्रियों का विवरण मेगस्थनीज और गुप्त काल में जो एरण अभिलेख है, तो ये दोनों अगर आप देखेंगे तो सती प्रथा से कनेक्ट हैं और इतिहास की एक मतलब परस्पर तुलनात्मक और पुष्टि के द्वारा इतिहास के एक दो युगों को एक दूसरे के साथ सती प्रथा के संदर्भ में कनेक्ट कर देते हैं। ऐसे ही आपको चीजों को ध्यान में रखना है। अगर आप नगर प्रशासन की बातचीत करेंगे तो उन्होंने साफ कहा कि जो नगरों का प्रबंधन है वह काउंसिल के द्वारा होता था, ठीक है ना, और उसमें पांच पांच सदस्यों वाली छह समितियां काम करती थीं। मेगस्थनीज नगर प्रशासन के बारे में उन्होंने विस्तृत विवरण दिया, जिससे हम सैंधव सभ्यता के पश्चात भारतीय नगरीकरण के बारे में एक स्पष्ट जानकारी प्राप्त कर सके, और यह इतिहास की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण सूचना थी जो मेगस्थनीज ने हमें प्रदान करी है। तो आप यहां से ये पॉइंट निकाल सकते हैं, ठीक है बच्चों लोग, ठीक है। तो ये हो गया आपका, यहां से आप इसे कर सकते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद जहां तक धर्म की बात है तो उन्होंने लिखा है कि भारतीय जो होते थे यूनानी देवता डायोनीसियस जिन्हें शिव कहा जाता है और हेराक्लीज जिन्हें कृष्ण कहा जाता है, उनकी आराधना करते थे। और यह भी लिख दिया था कि भारत में दुर्भिक्ष नहीं पड़ते। तो इस प्रकार की जानकारी उन्होंने दी और रोमन के साथ व्यापार की पुष्टि भी इनके ग्रंथ से होती है। तो ये एक प्रकार से अच्छा इतिहास लेखन का आधार यहाँ पर हमारे सामने आता है। अब देखिए चीनी यात्री, यही प्रश्न पूछा था ना, चीनी और अरबी यात्री। आप देखेंगे प्रश्न तो क्या प्रश्न पूछा था, देखिए भारत के इतिहास की पुनर्रचना में चीनी और अरबी यात्री, तो चीनी यात्री अरबी यात्री। तो अब मैंने एक प्रश्न बना दिया भारतीय इतिहास की पुनर्रचना में यूनानी यात्री, यानी क्या क्या वहां से मिलता है वही लिखना होता है, कोई पुनर्रचना का मतलब यानी वहां से जो जो साक्ष्य मिलते हैं।
तो भारत के इतिहास की पुनर्रचना में चीनी और अरबी यात्री, तो यहाँ पर यूनानी यात्री हो गया। क्या हो गया? यूनानी यात्री। तो आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो यूनानी यात्री, अब हम चीनी यात्रियों पर आ रहे हैं, ठीक है। तो चीनी यात्री सबसे पहला 399 ईस्वी फाहियान, आपको अच्छे से पता है यह क्या था, बौद्ध भिक्षुक था और गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आता है। यह भी पॉइंट आपको क्लियर है। आया तो उसने जानकारी क्या दी, तत्कालीन भारत का सामाजिक जीवन कैसा था। देखिए हमेशा आप याद रखें, जो मैंने पहले चार्ट में बताया, पहले लेक्चर में, कोई आएगा या किसी भी साहित्य से क्या पता लगेगा भाई हमारा सामाजिक जीवन, आर्थिक जीवन, समाज, राजनीतिक जीवन, तो सामाजिक जीवन, आर्थिक जीवन और धार्मिक जीवन के बारे में यहां से हमें जानकारी प्राप्त होती है विस्तृत रूप से। बट याद रखिएगा, यह आता तो है चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में, बट राजनीतिक जानकारी का वर्णन इसके ग्रंथ में नहीं है। यह पॉइंट पहले से आप क्लियर कर लीजिए, ठीक है। तो बस अब इससे ज्यादा डीप में आपको जाने की आवश्यकता नहीं, ठीक है ना। सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक एक के बारे में तो आता नहीं, चीनी और अरबी यात्री आ रहा है। तो अब आप देखिए 150 शब्द में चीनी और अरबी, और अरबी भी ढेर से है, तो बस इतना ही आपको ध्यान में रखना होता है, ठीक है ना। धार्मिक स्थिति के बारे में, आर्थिक स्थिति के बारे में, समाज के बारे में क्या कहता है कि समाज में कहीं ना कहीं एक जो संतुलन होना चाहिए, यानी वो शासन के स्तर से लेकर के समाज के प्रत्येक स्तर पर एक संतुलन था। आर्थिक रूप से उसने बड़ी अच्छी जानकारी दी कि जो लेन देन होता था, जो वस्तु विनिमय होता था, यानी एक हम आपको कुछ बेच रहे हैं, आप हमें कुछ बेच रहे हैं, जो परस्पर लेन देन हो रहा है, या हम बेच रहे हैं आप खरीद रहे हैं, वो कौड़ियों के माध्यम से होता था। यानी गुप्त काल में खूब ढेर सारे सिक्के चले, सोने के भी, चांदी के भी, तांबे के भी, लेकिन, लेकिन याद रखिएगा जो लेन देन होता था वह कौड़ियों के माध्यम से होता था। कौड़ी, कौड़ी वर्ड है, कौड़ियों के माध्यम से होता, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। और ठीक है, इसने एक बड़ी अच्छी बात करी चंद्रगुप्त मौर्य के राजप्रसाद के बारे में, यानी जो उनका पूरा राजप्रसाद था कि यह मानव ने नहीं बनाया, देवों ने बनाया, इस प्रकार की चीजें इन्होंने करी। इतने से हमारा काम चल रहा है। सुंग, सुंगयुन 518 में और 3 वर्ष के लिए आता है, बौद्ध धर्म की शिक्षा के लिए आता है। तो भारतीय संस्कृति और मध्य प्रदेश की जनता, यानी जो भारत का मध्य भारत है, उसके, उसके सुखी एवं समृद्धि का वर्णन किया।
तब आपके सामने ये, ठीक है ना। अब ये लोग भी आते हैं, ठीक है ना, मध्य एशियाई देशों के बारे में भी बताते हैं। क्योंकि बुद्ध और बौद्ध शिक्षा के लिए आए थे तो प्रायः इनका जो दृष्टिकोण रहा वो बौद्ध, वह बौद्ध परिप्रेक्ष्य में रहा, इसलिए हम पूर्णतया उसे तार्किक भी नहीं कह सकते। ह्वेनसांग, अब ये इंपॉर्टेंट है, 630 ईस्वी कब आए? हर्षवर्धन के शासन में, शासनकाल में। इन, इनका जो घूमना, जो ये घूमे वह वृत्तांत शी यू की ये पुस्तक है, नाम से प्रसिद्ध है। इसमें 138 देशों का विवरण मिलता है। और हर्ष के काल में आए तो स्वाभाविक है क्या करेंगे, हर काल, हर्ष काल के समाज, हर्ष काल के धर्म, हर्ष काल की राजनीति के बारे में वर्णन करेंगे। और एक बड़ा दिलचस्प आंकड़ा देते हैं कि उस समय जो भारत का सिंध क्षेत्र था उसका राजा शूद्र था। तो ये इन्होंने कहा, और इनको तीर्थयात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है, ठीक है ना। नालंदा में इन्होंने रह करके अध्ययन किया तो वहां की पूरी शिक्षा व्यवस्था के बारे में भी पता लगा, ठीक है ना। और जो भारत, अगर हम भारतीय समाज के बारे में कहें तो उन्होंने क्षत्रियों की वीरता की प्रशंसा की, राजाओं की जाति और क्षत्रियों को राजा की जाति बताया और शूद्रों को कृषक कहा। तो इस प्रकार की कुछ चीजें हैं जो हमें ध्यान में रखनी है। देखिए बच्चों, मैं यहाँ पर फिर से कह रहा हूँ, उस दिन भी कहते हैं सूचनात्मक है, इंफॉर्मेटिव है, दो दो तीन तीन पॉइंट से आपको अपनी चीजों को आगे बढ़ाना है। इसका मतलब आपको केवल मतलब जहां जहां मैं फोकस करा रहा हूं वो पॉइंट आप याद कर लीजिएगा बस। इत्सिंग 7वीं शताब्दी के अंत में आता है नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय, इन सब का और अपने समय के भारत का वर्णन करता है, ठीक है ना। भारत और लिखता है नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय के बारे में कि भारत और मलय प्रायद्वीप यानी जो आज का मालदीप और इस प्रकार का क्षेत्र है, इसमें, ठीक है ना, इसको ध्यान में रखते उसने एक ग्रंथ लिखा, भारत और मलय प्रायद्वीप पुंज में प्रचलित बौद्ध धर्म का विवरण। तो बौद्ध शिक्षा के लिए आया था, बौद्ध दृष्टिकोण से भारत को उन्होंने देखा, लेकिन हमें शिक्षा व्यवस्था के बारे में बेहतर जानकारी मिलती। अब आप विचार करिए, अगर आप पिछली बार ऐसे पढ़े होते चीनी और अरबी यात्री, तो आप देखिए चीनी यात्री भी काम का काम का आपको मिल गया, क्योंकि ज़्यादा लिख ही नहीं सकते, डेढ़ सौ शब्द में लिखना है। तो मुख्य परीक्षा के लिए भी चार से छः पॉइंट आपको फंसाने होते हैं। तीन से चार पॉइंट क्या आप मुझे बताएं चीनी यात्रियों के बारे में निकाल नहीं सकते? फायान ने क्या कहा, सुंग सुंगयून ने क्या कहा, हुएनसांग ने क्या कहा, और जो है क्या बोल सकते इत्सिंग ने क्या कहा। यानी अगर दो पॉइंट इनके, दो पॉइंट इनके, दो पॉइंट इनके, ध्यान करिएगा किसी का एक पॉइंट तो दो तीन छः सात, एक में दस पॉइंट लिखेंगे तो सत्तर शब्द तो एक ही का हो गया। जो मैं गुणा लगा रहा हूं, जैसे मान लीजिए आप अगर फायान के बारे में लिख रहे हैं तो कम से कम पंद्रह शब्द तो बीस हो ही जाएगा फायान के बारे में, बीस, इससे कम में आप लिख ही नहीं सकते। इनफैक्ट हो सकता है तीस भी हो जाए।
ठीक है, अब इसके बाद आपके पास कौन बचता? सुंगयुन। मैं मानता हूं एक ही पंक्ति लिखेंगे, दस हो गया। फिर ह्वेनसांग आएगा तो अब से तीस से तीस शब्द से कम उसका भी नहीं हो सकता, तो तीस तीस साठ दस, इस सिंह के बारे में दस शब्द से कम क्या लिखेंगे? तो तीस तीस साठ दस सत्तर, देखिए सत्तर अस्सी शब्द तो आपका हो गया केवल चीनी यात्री। तो इसका मतलब समझ रहे हैं ना कि क्यों इस टाइप से कंटेंट दिया गया, बस इतना ही, ये भी ज्यादा है। यानी जो फैक्चुअल चीजें आती है जिसमें बहुत ज्यादा इंटरप्रेटेड इंटरप्रेट करने की गुंजाइश नहीं होती है, उनको सूचनात्मक लेखन कहते हैं। यानी आपके पास सूचना है, आप लिख दीजिए, नंबर भी खूब मिलता है, बट आपको इतनी ढेर सारी जानकारियों को क्या करना पड़ता है, बहुत संक्षेप में प्रस्तुत करना पड़ता है। यह भी अपने आप में एक बहुत बड़ी चुनौती होती है। अरब यात्री इब्न खुर्दाद आठ सौ चौसठ ईस्वी, ठीक है ना, सबसे पहले आठ सौ चौसठ ईस्वी। अब अरबी यात्री आ गया। पैटर्न एक ही होगा, यात्रा वृत्तांत उन्होंने क्या लिखा और इससे हमें क्या मदद मिलती है। तो आप देखेंगे अरब भूगोल वेत्ताओं में एक एक था अरब भूगोल वेत्ता, इसकी पुस्तक का नाम आपके सामने लिखा हो, किताबुल मसालिक वल ममालिक। इसका अर्थ क्या है? मार्ग एवं राज्यों, यानी जहां जहां से वो आया, जिन जिन मार्गों के बारे में परिचित था, जहां जहां जिस जिस राज्य में रुका, जिसके बारे में उसने सुना, वहां की विवरणिका यानी वहां का विवरण पुस्तिका में लिखा, ठीक है ना। तो ये हो गया यात्रा वृत्तांत। अब इसके बाद क्या है? अल मसूदी। क्या है? अल मसूदी नौ सौ सत्तावन ईस्वी, इब्न खुर्दाद के बाद अल मसूदी। अब यह क्या था? अरब यात्री था। इसने कहा किया? प्रतिहार राज्य का दौरा किया। और अल मसूदी जो है गुर्जर प्रतिहार को अल गुर्जर और राजा को बौरा कहकर पुकारता था। और इसने अपनी पुस्तक महजुल जहाब में अपने यात्रा वृत्तांत और भौगोलिक टिप्पणियां लिखी हैं। तो आप देख सकते हैं अल मसूदी हो गया। फिर क्या हो गया? अल बिरूनी हो गया। यह कब आया? महमूद गजनबी के सोमनाथ पर आक्रमण के समय भारत आया। यहां रहते हुए इसने क्या किया? इसने खगोल विद्या, संस्कृत तथा रसायन शास्त्र आदि विषयों का विस्तृत विवरण लिया। अल-बरूनी की पुस्तक तहकीक ए हिंद ग्यारहवीं शताब्दी के भारत का चित्र प्रस्तुत करती है। उसके अनुसार ब्राह्मणों को मृत्यु दंड से छूट थी। ब्राह्मणों के लिए सबसे कठोर दंड देश निष्कासन था। ठीक है, तो ये आप यहां से देख सकते हैं, ये अल बेरूनी के बारे में। ठीक है, तो इतनी जानकारी आपको यहां पर ध्यान में रखनी है। ठीक है, सरसरी निगाह से आप इतना अगर जानते हैं तो आप ये मान के चलिए कि आप बेहतर चल रहे हैं। और इससे ज़्यादा ना तो मैं कहूँगा याद करने के लिए, चूंकि आप अगर टॉपर्स के नंबर भी देखते हैं, अगर आप टॉपर्स के नंबर भी देखते हैं तो G S one two three में कॉमन नंबर है, आप अच्छा लेके आइए, इसीलिए एक कोशिश हो रही है।
बट जो पूरा का पूरा फोकस है वो आपका क्या होगा, आपका पूरा का पूरा जो फोकस है वो पूरा का पूरा फोकस निर्भर करेगा किस चीज़ पर, आपका पूरा का पूरा फोकस निर्भर करेगा कि आप किस हिसाब से, आप किस हिसाब से अपनी चीज़ों को एनालाइज करना जानते हैं, संक्षेप में प्रस्तुत करना जानते हैं। तो अगर आप ऐसा कर पाने में कामयाब हो गए तो समझिएगा कि बहुत अच्छी बात है, नहीं हुए तो भी अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि आपको तब लगातार प्रयास करते रहना पड़ेगा। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें हैं और चलिए स्टार्ट करते हैं आगे की अपनी एक कहानी। अब इसके बाद पुरातात्विक सामग्री यानी अभिलेख। अब अभिलेखों के बारे में कुछ चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। किसके बारे में? अभिलेखों के बारे में। तो आइए देखते हैं अभिलेखों के बारे में क्या-क्या चीज़ें आपके पास हैं जहां से हम चल सकते हैं बेहतर ढंग से। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम्म, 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 एक मिनट बच्चों, एक फाइव, ठीक है, ओके। तो पुरातात्विक सामग्री, ठीक है, चलिए इसको पहले कर लेते हैं, फिर जो कुछ भी कसर रह जाएगी किसी दिन क्वेश्चन आंसर में करा दूंगा, ठीक है ना, किसी दिन क्वेश्चन आंसर में मैं वो सारी बातें करा दूंगा। ठीक है, चलिए पुरातात्विक सामग्री में सबसे पहले आते हैं अभिलेख। कहाँ से आते हैं? यानी अभिलेखों में आते हैं। तो या एक बार थोड़ा सा इसका एक, एक पुरातात्विक सामग्री पर एक थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि एक्चुअल में पुरातात्विक सामग्रियों की इंपॉर्टेंस क्या है, क्या नहीं है। तो देखिए, सबसे जो है, तो हम लोग एक बार पूरा रिवीजन कर लेते हैं। प्राचीन भारतीय जो इतिहास है उसको तीन भागों में इतिहासकार हमेशा विभाजित करते हैं। एक होता है आपका प्रागैतिहासिक काल, दूसरा आद्य ऐतिहासिक काल और तीसरा ऐतिहासिक काल। क्योंकि प्रागैतिहासिक काल का, हम प्रागैतिहासिक काल को प्रागैतिहासिक काल क्यों कहते हैं बच्चा लोग? क्योंकि प्रागैतिहासिक काल का कोई भी लिखित साक्ष्य मौजूद नहीं, यानी रिटर्न में कुछ भी नहीं।
यानी जिससे हम यह जान सके कि उस समय जो लोग थे उनका, यानी कि वो किस प्रकार की सामाजिक व्यवस्था में रहते थे, किस प्रकार का पर्व त्योहार, नाटक, मेले, उत्सव, साहित्य, संगीत का आयोजन करते थे। तो इसीलिए इसको कहा जाता है प्रागैतिहास। दूसरा मेरे प्यारे बच्चों, प्रागैतिहास के बाद आद्य ऐतिहासिक काल। तो आद्य इतिहास का मतलब क्या होता है, यानी कि लिपि तो है बट लिपि पढ़ी नहीं गई है, जैसे हम हड़प्पा सभ्यता को कहते हैं, ठीक है। और तीसरा कहते हैं ऐतिहासिक काल, यानी इतिहास, यानी ऐतिहासिक काल क्यों कहते हैं, यानी जिसके निर्धारण के लिए हमारे पास साक्ष्य अवेलेबल है, ठीक है ना, क्लियर हो गया। तो ये हो गया आपका, याद रखें। तो ये सारी चीजें यानी जिसके लिए हमारे पास साक्ष्य हैं। तो साक्ष्य को हम तीन, इतिहास निर्माण के साक्ष्यों को हम तीन श्रेणियों में बांटते हैं, जिसमें से ये तीसरी श्रेणी पुरातात्विक मैं आपके साथ करने जा रहा हूं। साहित्यिक और विदेशी हम कर चुके हैं। क्या कर चुके हैं? साहित्यिक और विदेशी हम कर चुके हैं। तो अब आप यहां से देख सकते हैं साहित्यिक और विदेशी हम कर चुके हैं। अब हम पुरातात्विक करने जा रहे हैं। क्या करने जा रहे हैं? अब हम पुरातात्विक यहां से करने जा रहे हैं। तो पुरातात्विक इसे हम क्या कहते हैं बच्चों? इसे हम पुरालेख शास्त्र भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बस देखो बहुत विस्तार में जाने की आवश्यकता नहीं। पुरालेख शास्त्र यानी पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर जो लिखा जाए पुरालेख शास्त्र, तो पुरा यानी पुरातात्विक, सॉरी पुरालेख शास्त्र क्या है? पुरालेख शास्त्र, ठीक है। पुरा यानी कि प्राचीन, लेख मतलब लेखन शास्त्र यानी, तो ये है, याद रखें। इसे हम इंग्लिश में एपिग्राफी कहते हैं, जिसे हम देवनागरी में ऐसे लिख सकते हैं, एपिग्राफी भी कहते हैं। ये पॉइंट आप याद रखें। और ये अभिलेख कहाँ कहाँ लिखे गए, यानी अब देखिए आ गया हम लोग किस पर आ गए, सबसे पहले अभिलेखों पर। तो ये अभिलेख कहाँ कहाँ लिखे गए? ये मोहरों पर, कहाँ कहाँ पर लिखे गए, इसको याद रखिए। मोहरों पर, मोहर होती है ना प्राचीन काल में, मोहर सैंधव सभ्यता में आपने पढ़ा होगा। पाषाण स्तंभों पर, कहाँ पर? पाषाण स्तंभों पर, मोहरों पर, पाषाण स्तंभों पर, स्तूपों पर, किस पर? स्तूपों पर। इसके अलावा किस पर? ताम्रपत्रों पर, किस पर? स्तूपों पर, ताम्रपत्रों पर, ठीक है ना, इन सब पर। मंदिर की दीवारों पर, कहां पर? मंदिर की दीवारों पर, कहां पर? मंदिर की दीवारों पर, ईंटों, मूर्तियों, इन सभी पर जो भी लिखित होता है उसे हम कह सकते हैं कि अभिलेख है।
तो अगर हम देखें कि जब ईस्वी सन का आरंभ हुआ, जब ईस्वी सन का आरंभ हुआ तो ईस्वी सन के आरंभ में, ईस्वी सन के आरंभ में जो अभिलेख लिखे गए, यानी ईसा की प्रथम शताब्दी में जो भी अभिलेख लिखे गए वह ताम्र पत्रों पर उत्कीर्ण किए गए, ताम्र यानी तांबे के पत्रों पर, ठीक है, ये आप याद रखें। और दक्षिणी भारत में इस समय मंदिरों की दीवारों पर लिखे गए, ठीक है ना। दक्षिण भारत के जो भी अभिलेख मिले हैं वो मैसूर पुरालेख संग्रहालय में संग्रहित हैं, ठीक है। तो आप यहां से देख सकते हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो सबसे महत्वपूर्ण है, सबसे पहला अगर हम जानना चाहते हैं संक्षेप में, चूंकि हमारा जीएस में पढ़ना है, वैसे तो काफी कुछ बताने को होता है, तो सबसे पहले अगर हम हड़प्पा सभ्यता को लें तो वहां के जो अभिलेख मिले हैं वो चित्रा, वो क्या है, चित्रात्मक लिपि में है, जिसे हम चित्राक्षर या पिक्टोग्राफिक लिपि भी कहते हैं, बट ये पढ़े ही नहीं गए। धौलावीरा जो है सिंधु सभ्यता का स्थल, वहां से अभिलेख मिला है बट वो पढ़े नहीं गए, तो हड़प्पा। अब हमारे पास पढ़ा हुआ अभिलेख कौन सा सबसे पहला आता है, ठीक है ना। सबसे पहला अभिलेख जिसे पढ़ा गया वह अशोक के अभिलेख है, और किसने पढ़ा आप सबको उन अंग्रेज का नाम पता है, जेम्स प्रिंसेप ने अशोक के अभिलेखों को अठारह सौ उनतालीस में पढ़ा, ठीक है ना। तो अशोक के अभिलेख महत्वपूर्ण। हालांकि हालांकि कुछ विद्वान कहते हैं कि अशोक के पूर्व भारत में अभिलेख उत्कीर्ण कराने की प्रथा प्रचलित ना थी, बट कुछ विद्वानों ने बस्ती में प्राप्त पिपरहुआ कलश लेख और अजमेर में प्राप्त बड़ली अभिलेख को पूर्व अशोककालीन बताकर उपयुक्त कथन को खंडित करने की चेष्टा की, ठीक है। पर यहां यह कहा गया कि अगर इन दोनों को हम स्वीकार कर लें तो भी अपवाद के रूप में ही इन्हें देखा जाएगा, क्योंकि अभिलेख की परंपरा अशोक के समय से ही आगे आती है, ठीक है। तो अशोक के काल से ही ये परंपरा भारत में सम्यक रूप से प्रतिष्ठित हुई। स्तंभ लेख, शिलालेख, गुहा लेख, मूर्ति लेख और प्राचीर अभिलेख, इन सब से हमें अशोक काल के समाज, राजनीति, धर्म और प्रशासन के बारे में सम्यक जानकारी प्राप्त होती है। यही इसकी महत्ता है। यहाँ आप सॉरी यहाँ आप यह चीज लिख सकते हैं, सम्यक जानकारी, वो चाहे राजनीति का संचालन हो, वह अपने शिलालेखों में ही आटविक या जंगली जातियों को धम्म अपनाने के बाद संकेत के रूप में धमकी देता है कि यदि आप शांत नहीं रहेंगे और विद्रोह करेंगे तो जो अशोक है वह एक्शन लेगा। इन्हीं अभिलेखों से उसके गुड गवर्नेंस के बारे में पता लगता है, स्तंभ लेखों से। जब वह जो है भाबरू बैराट अभिलेख राजस्थान से जो मिलता है उसमें सभी प्रजा को अपनी संतान कहता है। तो ये उसकी गुड गवर्नेंस की अवधारणा को संकल्पित करती है, समावेशन की संकल्पना को आगे बढ़ाने वाली जो उसकी सोच या धारणा थी उसको प्रस्तुत करती है। जो उसके शिलालेख हैं उसकी धार्मिक सहिष्णुता के प्रतीक हैं, तो उसकी राज्य नीति को भी व्यक्त करते हैं और उन्हें हम वर्तमान का चार्टर भी कह सकते हैं। ठीक है, ये हो गया। फिर इसके बाद अगर आप देखें तो इनके बाद कलिंग का खारवेल अभिलेख, जिसके माध्यम से हमें खारवेल शासक के बारे में सारी जानकारी मिलती है, नंदों के साथ उनके संबंधों के बारे में जानकारी मिलती है। फिर हमारे पास जो सबसे महत्वपूर्ण है समुद्रगुप्त, यानी इनकी कितनी इंपॉर्टेंस होती है अभिलेखों की। अगर समुद्रगुप्त का जो इलाहाबाद स्तंभ लेख ना होता तो सम, हम समुद्रगुप्त की विजयों की जानकारी ही नहीं प्राप्त कर सकते थे और उसे किसी भी प्रकार से भारत का नेपोलियन सिद्ध नहीं किया जा सकता था। ठीक है, तो ये आप यहां से, तो इतनी इंपॉर्टेंस होती है। इसके अलावा जो चंद्रगुप्त द्वितीय का मेहरौली अभिलेख है, स्कंदगुप्त का भितरी अभिलेख है, जूनागढ़ अभिलेख है, जहां से हमें हूणों के आक्रमण की सूचना मिलती है। रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख है जो ये बताता है कि जो है, और स्कंद गुप्त का भी अभिलेख ये बताते हैं कि जो है उस समय के शासन में जो है जल प्रबंधन को किस प्रकार से महत्व दिया जाता था। सुदर्शन झील का निर्माण का संदर्भ इन दोनों अभिलेखों में मिलता है। ठीक है ना, तो ये सारी बातें आप यहां से, जैसे पुलकेशिन द्वितीय का एहोल अभिलेख होता है जिससे हमें उसकी विजयों की जानकारी मिलती है और यह भी पता चलता है कि हर्ष के शासक कन्नौज और जो है पुलकेशिन यह समकालीन थे, वहीं से, और दोनों के मध्य युद्ध भी हुआ था। तो ये कहीं ना कहीं यहां से हमें क्या क्या मिलती हैं, ऐतिहासिक घटनाएं तो मिलती हैं बच्चा लोग, लेकिन उसके साथ साथ आप याद रखिएगा इन इन सभी से, यानी जो ये अभिलेख हैं इनसे हमें क्या क्या मिलता है। इनसे हमें ऐतिहासिक घटनाएं तो मिलती हैं, ऐतिहासिक घटनाएं जो मैंने आपको बताई, ऐतिहासिक घटनाएं तो मिलती हैं, लेकिन उसके साथ साथ और क्या मिलता है, डेट मिलती है, यानी तिथियां मिलती हैं, क्योंकि जो इस पे लिखा गया उसे कोई मिटा नहीं सकता, जो जैसा है वैसे ही आपके सामने आता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इतिहास को एक समय प्रदान करते हैं, यानी इतिहास में क्रमबद्धता आती है। ठीक है, हालांकि इसमें कुछ कमियां हो सकती हैं, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं यह राजाओं के द्वारा, राजाओं के जो राजकवि होते हैं उनके द्वारा लिखी गई, तो कुछ हेरफेर होने की संभावना हो जाती है। अब आप देखिए कुछ और अभिलेख मिले, जैसे वैदिक काल का जो मिला है, मध्य एशिया से मिला है, उसका नाम क्या, बोगज कोई अभिलेख। कौन सा है वैदिक काल वाला? मध्य एशिया से, भारत से नहीं मिला।
बोगज, बोगज कोई अभिलेख आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो बोगज कोई अभिलेख से हमें क्या मिलता है? चार वैदिक देवता, यानी चौदह सौ बीसी का है, इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य का नाम मिलता है, ठीक है ना। तो ये सारी बातें आपको कहीं ना कहीं, इसके अलावा जो अभिलेख होते हैं, जैसे अगर आप देखेंगे तो ईरानी भारत पर आक्रमण करते हैं, इसका उल्लेख दारा का एक, दारा जो शासक था ईरानी, उसका एक, एक अभिलेख होता बहिस्तून, उससे हमें सूचना मिलती है। तो ये आप याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। मैंने बताया ऐतिहासिक तथ्य और तिथि दोनों की दृष्टि से अभिलेख अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अब देखिए भूमि अनुदान पत्र, तो ये बहुत, यानी प्राचीन काल में राजा महाराजा क्या किया करते थे, भूमि दान किया करते थे। तो ये जो भूमि दान है, इससे भी हमें तत्कालीन समय के बारे में, यानी जैसे भू व्यवस्था के विषय में ही जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है ना। अब अगर हम क्या करें, जैसे अगर हम अगला स्मारक एवं भवन ले लेते हैं, या पहले सिक्का खत्म कर लेते हैं, चूंकि पूछ चुका है सिक्का शास्त्र, जैसे पूछा था गुप्त काल की सिक्का शास्त्रीय कला, गुप्त काल, हालांकि गुप्त काल पूछा, लेकिन फिर भी आपको अगर ये पता रहे कि सिक्कों की क्या भूमिका है, तो कहीं ना कहीं किसमें, इतिहास के पुनर्निर्माण में। तो मेरे प्यारे बच्चों, इतिहास निर्माण में मुद्राओं की, सिक्कों की अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका रही है। आप ध्यान करेंगे, अगर इस पॉइंट से इतर मैं पॉइंट आपको बताऊं कि 206 ईसा पूर्व से 300 ईसा तक, एडी तक, यानी 206 बीसी से 300 एडी तक का भारतीय जो इतिहास है उसका ज्ञान हमें मुद्राओं की सहायता से ही होता है। हमें कहां होता है? मुद्राओं की सहायता से ही प्राप्त होता है, ठीक है ना। और मुद्रा इतनी महत्वपूर्ण स्थान रखता था कि इतिहास में इसे एक अलग विषय मुद्रा शास्त्र, जिसे हम इंग्लिश में न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं, कहा जाने लगा। तो अब आप समझ सकते हैं सिक्के किससे बने होते थे। पहले तांबे के होते थे, चांदी के, सीके, शीशे के होते थे, मिट्टी के भी मिले हैं, ठीक है ना। तो आप देख सकते हैं सबसे प्राचीन सिक्के आहत सिक्के हैं, पंच मार्क सिक्के यानी ठप्पा लगा करके जो बनाए जाते थे। तो ये आप इस प्रकार से, तो मुद्राएं क्या करती हैं इतिहास में, राजाओं के वंश वृक्ष के बारे में जानकारी मिलती है, उनके महनीय कार्य के बारे में, उनके शासनकाल तथा उनके सामाजिक व राजनैतिक एवं धार्मिक विचार के बारे में जानकारी मिलती है।
ठीक है, अगर एक राज्य में ढेर सारे सिक्के हों तो हम मान सकते हैं वो समृद्ध राज्य, अगर कम सिक्के हों तो हम मान सकते हैं कि वहां पर आर्थिक स्थिति बेहतर नहीं थी। फॉर एग्जाम्पल अगर आप ऐसे देखना चाहें कि इंडो यवन शासकों का, ये तो हमने बता ही दिया 206 ईस्वी पूर्व से 300 ईस्वी तक का पूरा इतिहास सिक्कों से पता चलता है। हिंद यवन सिक्कों, हिंद यवन शासकों के बारे में उनके सिक्कों से हमें जानकारी मिलती है। पता चलता है कि लेख युक्त सिक्के सबसे पहले उन्होंने चलाए, तो हमें यह पता चला हिंद यवनों के आने के बाद ही भारत में लेख युक्त यानी कुछ लिखवा करके सिक्कों का शुभारंभ किया गया। जैसे आजकल मुद्रा और सिक्कों पर एक रुपए, दो रुपए या छवि चित्र अंकित रहता है, वो सारी चीजें बता रहा हूं मैं। दो रुपए हालांकि आजकल नहीं चलता, मैंने एग्जाम्पल के लिए बताया। तो 206 ईस्वी पूर्व से 300 ईस्वी, ठीक है, के बारे में पूरी जानकारी। अब फॉर एग्जाम्पल जैसे अगर हम कंपेयर करें गुप्त काल की, तो गुप्त काल में आप देखेंगे कि यानी सोने के सिक्के बने, बट उस सोने के सिक्के में चांदी की मात्रा ज्यादा हुई। इसका मतलब उसकी शुद्धता अगर आप मौर्योत्तर काल से देखेंगे शुंगों के, सॉरी कुषाणों के सिक्के से, तो उसकी शुद्धता कम हुई, यानी सोने का इस्तेमाल वहां कम हुआ, जो प्रमाणित करता है गुप्त काल में आर्थिक स्थिति धीरे धीरे कमजोर होने लगी थी। तो ये इसकी इंपॉर्टेंस है, यानी इतिहास के पुनर्निर्माण में ये इसकी महत्ता। अगर हम थोड़ा और पीछे आ जाएं, मौर्य काल में देखें तो मौर्य काल में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने शकों को हराया और फिर उसके उपलक्ष्य में चांदी के सिक्के चलाए। तो इससे और जहां जहां से चांदी के सिक्के मिले यानी पश्चिमी भारत, तो वहां से पता लगा कि यहाँ शकों का शासन था, जिसे चंद्रगुप्त जो है <clears throat> विक्रमादित्य ने, यानी गुप्त शासक चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने उसे उन्हें हराया। तो ये ये पूरा सिक्कों का इतिहास, तो इससे बहुत कुछ जानकारी हमें प्राप्त होती है इतिहास के बारे में, ठीक है ना, क्लियर है। यानी साफ है कि आहत सिक्के सबसे पहले पांचवी शताब्दी में आए, ठीक है। हिंद यूनानी शासकों ने सबसे पहले सिक्कों पर लेख अंकित कराए। सबसे अधिक तांबे, चांदी व सोने के सिक्के मौर्योत्तर युग के हैं, ठीक है ना। उस काल के धार्मिक विश्वास, कला, शासन पद्धति, साम्राज्य विस्तार व विजयों का ज्ञान हमें सिक्कों से होता है। कैसे? धार्मिक विश्वास, जैसे अगर आप जो है अगर देखेंगे मौर्यों के सिक्के या आप देखेंगे कुषाणों के सिक्के, तो उस पर जो है उनके धार्मिक प्रतीक अंकित होते थे, ठीक है। कला यानी कि जितने सुंदर सिक्के उतनी ही सुंदर कला का अनुमान। फिर इसके बाद शासन पद्धति, साम्राज्य विस्तार यानी जहां जहां तक उनका सिक्का पाया गया वहां तक उनका साम्राज्य विस्तार, ये सभी काल की बातचीत में कर रहा हूं। कनिष्क की जो मुद्रा है उससे यह पता चलता है कि वो बौद्ध धर्म का अनुयायी था, ठीक है ना। जो शक और पहलव युग था, शक और पार्थियन का, तो वहां पर क्या मिला है शक और पहलों में? शक और पहलों में क्या मिला है कि वहां पर जो स्वर्ण मिला है उसमें उसमें जो है कांसे की मात्रा थी। किसकी मात्रा थी? कांसा, कांसा। तो इससे पता लगता है कि उनकी स्थिति ठीक नहीं थी और एक्चुअल में नहीं थी। कुषाण काल सबसे ज्यादा शुद्ध स्वर्ण सिक्के, ठीक है ना। कुछ जो गणराज्य हैं जहां पर गणतांत्रिक शासन पद्धति थी, मालव हैं, यौधेय हैं, उनका तो पूरा इतिहास ही हमें सिक्कों से पता चलता। औदुम्बुर हैं, ठीक है ना, उनकी शासकों की रुचियां भी बताती हैं इन्हीं सिक्कों से। जैसे समुद्र समुद्रगुप्त का एक सिक्का था जिसका नाम था बीड़ा वादन प्रकाश, यानी बीड़ा बजाता हुआ, ठीक है, उसकी सूचना मिलती है। समुद्रगुप्त का ही और उसके साथ साथ उसी के वंशज कुमार गुप्त का अश्वमेध प्रकार का सिक्का मिला, अश्वमेध। इससे पता लगता है कि इन्होंने अश्वमेध यज्ञ किया। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य की एक मुद्रा मिली जिस व्याघ्र शैली की बाघ बाघ, तो इससे हमें क्या पता लगता है कि उसने शकों को पश्चिमी भारत में पराजित किया, जो मैंने आपको बताया। तो ये इस घटना के रूप में हम कह सकते हैं कि प्राचीन भारत के इतिहास में सिक्के महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ऐसे ही स्मारक और भवन भी होते हैं। क्या है स्मारक व और सिक्कों से हमें व्यापारिक श्रेणियों के बारे में भी सूचना मिलती है। तो स्मारक व भवन, तो स्मारक व भवन क्या, यानी जो बनते हैं, ठीक है ना। जैसे पाटलिपुत्र का राजप्रसाद हुआ तो हमें पता लगा कि वहां पर किस प्रकार से स्थापत्य का काम होता था। नागर शैली के मंदिर, द्राविड़ शैली के मंदिर, बेसर शैली के मंदिर, इन सब में जो कुछ भी चित्रित है उससे हमें तत्कालीन समय के धार्मिक विश्वासों का पता चलता है। और उसी के साथ साथ सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक पहलुओं के बारे में भी जानकारी मिलती है। जहां तक मूर्तियों की बात है तो बताने की आवश्यकता नहीं, ठीक है ना। मूर्तियां भी हमें अनेकों प्रकार की जानकारी प्रदान कराती हैं, विशेषकर धार्मिक विश्वास के बारे में। चित्रकला है, बताने की आवश्यकता नहीं, लोगों की रुचियों का संकेत भीम बेटका से इसकी शुरुआत होती है। तो I think आप समझ गए हैं। एक मैंने सरसरी निगाह से यह पूरा टॉपिक कंप्लीट कराया। अब हम लोग कल से एक्चुअल में जो असली इतिहास होता है उसमें एंट्री करने वाले हैं, यानी पाषाण काल में। कल हम लोग स्टार्ट करेंगे पाषाण काल, यानी प्राचीन काल से में साहित्य काल, जो प्राचीन काल में साहित्य, संगीत, कला, वास्तुकला के मुख्य पहलू। तो कल हम लोग कला पार्ट स्टार्ट करेंगे और उसका इंट्रो करेंगे।
बहुत अच्छी क्लास होगी, लाइव आऊँगा बच्चों, इंट्रो अगर टाइम मिला, अदरवाइज देखिए मैंने पढ़ाने का वादा किया है, लाइव आऊँ चाहे रिकॉर्डिंग पे आऊँ, आप लोगों को पढ़ते चले जाना है, क्योंकि काफ़ी काम सेकंड आरसी भी रुकी पड़ी है सात के बाद, तो उन सब पर भी काम कर रहा हूँ। जब जब मौका मिल रहा रिकॉर्डिंग करके आप लोगों के समक्ष आ रहा हूँ। थैंक यू सो मच बच्चा, मेहनत करिए। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। जय हिंद, अग्रिम आपका है। और जो बच्चे UPSC की तैयारी करना चाहते हैं वो मेरे कोड के साथ, मेरा एक है कि मुख्य परीक्षा एक हज़ार नंबर, ऑप्शनल इथिक्स और एसे प्लस प्रीलिम्स की पूरी पढ़ाई UPSC की आपकी सफलता का आधार है। जो भी बच्चे पसंद करते हो मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। ठीक है बच्चा लोग, God bless everyone, God bless.